हेलो फ्रेंड्स आज मैं आपको बताने चारी हूँ एक बहुती सिंपल रेसिपी जो है बच्चों की फेवरेट और वो है फ्रेंच फ्राइज आज कल हम भार का खाना वाइड कर रहे है इसलिए आप इसे घर पर बना के खिलाईए बच्चों को और इन्जॉय कीजिए बारिशों में चाय के साथ और इसमें आपको क्या खड़ना है कि पहले आप आलू को पोटेटोस को अच्छे से छील के धो कर और इसे काट लीजिए औ और इनको अगर आपको काटने के बाद दोना है तो स्थार्श निकालने के लिए वह भी कर सकते हैं पिर जब यह अच्छे से थोड़ा सा आप टॉवल पर रख लीजिए तो वह सूख जाएंगे ना उसके बाद आपको ऐसे लेलीजिए प्लेट में और इसमें फिर क्या करि तो यह मैंने कॉर्ण फ्रोड थोड़ा इसमें डाला है और इसको फिर आप हाथ से अच्छे से मिला लीजिए तो इसक्रब कर लीजिए थोड़ा सौड ले लीजिए एक बड़ा चम्मच बरके इसमें 100 ग्राम आलू मैं और फिर आप इसको हम क्या करेंगे फ्राय करेंगे तो यह किक्दम क्रिस्पी फ्राय होगी तो इसमें अच्छे क्रिस्पी बने हैं एकदम और इसमें आप उपर से थोड़ा से और चाट मसाला डालिए और यह बच्चे बहुत ही मज़े लेकर खाने वाले हैं और आपी इसे इंज्वाए कर सकते हैं थैंक्यू